हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ गुरुवार को किए जाने वाले इन तीन कामों के बारे में। देखिए, यदि पीपल पूजा आपके ऊपर बिल्कुल भी असर नहीं कर रही है, किसी भी कारण से आपने गुरुवार का व्रत किया, छोटे मोटे उपाय मैं भी गुरुवार का बताती हूँ जो कि सामान्यतया परिस्थितियों में निश्चित रूप से कारगर होते हैं। जैसे कि गुरुवार को पीला कपड़ा पहनिए, पीला खाना खाइए, हो गया ये सब आपने कर लिया, कोई लाभ नहीं मिलता है। तो ऐसे में देखिए होता कई कारण है। यदि वैवाहिक जीवन में बहुत ज़्यादा नफरत और कटुता फैल गई है, आप बहुत ज़्यादा दिक्कत में हैं, किसी भी कारण से आपको लग रहा है कि कोई लाभ अब नहीं मिलने वाला है, तो आप घबराइए नहीं। तीन ऐसे विशेष उपाय लेकर आई हूँ जिन्हें करने से निश्चित रूप से आपके जीवन में पॉजिटिविटी भर जाएगी। देखिए होता यह है, उपाय वही उपाय किसी के ऊपर काम करते हैं, किसी के ऊपर नहीं काम करते हैं। तो बहुत सारी जैसे कि हमारी बच्चियां जब फ़ोन पे हमसे बात होती है तो बोलती हैं कि दीदी आपके बताए अनुसार मैंने ये किया वो किया, वीडियो में सुना तो सब कुछ किया, लेकिन कोई असर नहीं होता है। देखिए कई कारण होते हैं, बिल्कुल स्पष्ट बात कर रही हूँ, आप लोग थोड़ा सा समय दीजिए और बातों को समझिएगा। पित्त दोष हो सकता है कुंडली में, काल सर्प दोष हो सकता है, अन्य हमारे पूर्व जन्म के कर्म होते हैं जिनके कारण हमको आज भी कष्ट होता है। आज तो हमने कुछ किसी का नहीं बिगाड़ा, लेकिन कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो हमने जाने अनजाने में पहले किया। तो देखिए अब आपका जन्म बदला है, लेकिन काल चक्र नहीं जानता है कि आप कहाँ किस जन्म में हैं, वो तो बस सजा देता ही देता है। शायद मेरी बात आप समझ रहे हो। तो नहीं जानते हैं कि आपका ये जन्म है या फिर पूर्व जन्म है, अभी कौन सा जन्म है, लेकिन जो हमसे पूर्व में गलतियाँ हो गई हैं वो हमको आज सजा के रूप में मिल रही हैं। कारण जो भी हो, जो भी हो, मतलब समझिएगा। लेकिन आप यदि पति पत्नी के बीच अनबन है, मनमुटाव है, तो ये तीन काम आपको अवश्य करना चाहिए और ज़रूर इस काम को करके देख लीजिए। एक रुपये का सिक्का आपका लगने वाला नहीं है और ये उपाय जीवन में निश्चित रूप से पॉजिटिविटी भरता है। मेरी बातों का विश्वास यदि ना भी हो तो करिएगा, बिना विश्वास भी आप इन कामों को कर लेते हैं तो निश्चित रूप से मैं ये तो नहीं कहूँगी कि पूर्णतया फ़ायदा होगा, क्योंकि बिना विश्वास चीज़ें उतनी फलदायी नहीं होती है। विश्वास में बहुत बड़ी शक्ति होती है, लेकिन हाँ ऐसा नहीं होगा कि कुछ ना कुछ ना हो। तो पहली चीज़ ये करनी है, ध्यान से सुन लीजिए मेरी बातों को। लौंग ले लीजिए, कपूर ले लीजिए, लौंग का एक टुकड़ा ले, सॉरी कपूर का एक टुकड़ा ले लीजिए, उसके ऊपर दो लौंग रख लीजिए और इसको लेकर के आप पूरे घर में घुमा दीजिए। अब बहुत सारी हमारी बच्चियां जब फ़ोन पे बात होती है और मैं कोई ऐसा उपाय बताती हूँ तो वो तुरंत कहती हैं कि घर वाले कहते हैं क्या टोना टोटका कर रही हो, तो आप ऐसा कोई उपाय बताइए जिसे मैं अपने बेडरूम में कर सकूँ। तो यदि कोई ऐसी आप लोग सुन रही हैं और आप लोगों को दिक्कत है कि आप लोग पूरे घर में नहीं कर सकती हैं, तो ये काम अपने बेडरूम में पति पत्नी जिस कमरे में रहते हैं वहाँ भी इस उपाय को किया जा सकता है। तो पहली चीज़ ये है। और दूसरी चीज़ उनसे ये भी कहना चाहूँगी कि ये कोई टोना टोटका नहीं है, आप लोग मन में ये सब संशय न लाइएगा। बस लौंग कपूर में वो शक्ति होती है जो आपकी परेशानियों को, आपकी नेगेटिविटी को अवशोषित कर ले। तो इस उपाय को आप सभी अवश्य करिएगा और इसको करके देखिएगा। और हाँ, बहुत ज़्यादा झगड़े होते हैं। आपने गुरुवार का व्रत किया, कुछ भी फल नहीं आपको मिला, आपने पीले कपड़े पहने, पीले खाए, गाय को सब मतलब जो भी उपाय मैं बताती हूँ सब किया आपने और कोई लाभ नहीं मिल रहा, तो एक काम आप और कर लीजिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे कहना चाहूँगी दोस्तों, इंस्टाग्राम फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किए तो आप कर लीजिए, और यदि मुझसे कुंडली दिखाकर पर्सनल परामर्श लेना चाहते हैं तो इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। तो देखिए, यदि किसी कारण से आप देख रहे हैं कि आपके जीवन में लगातार ये लड़ाई झगड़े बढ़ते जा रहे हैं, कलह की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो फिर आप क्या करेंगे? आप एक और काम करिए जिस जो कि बहुत ज़्यादा आजमाया हुआ है। अभी भी मैं विश्वास करती हूँ कि ये वीडियो देखते हुए भी बहुत सारे लोग ये उपाय कर रहे होंगे और उनको लाभ होगा। जो लोग मुझसे पर्सनल अब तक यूट्यूब पे तो मैं ये बात पहली बार बता रही हूँ आप सभी को, लेकिन मैंने बहुत सारे लोगों को जब पर्सनल हमारी बात होती है तो मैं बताती हूँ, मैं विश्वास कर रही हूँ लोग कर रहे होंगे और लाभान्वित होंगे। यदि ऐसा कोई ये वीडियो सुन रहा है तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा। इससे होगा ये कि लोगों को हौसला बढ़ेगा और उनको भी अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ा रास्ता मिलेगा। आपको रसोई साफ करके और एक पुरुष भी ये उपाय कर सकते हैं, स्त्री भी कर सकते हैं। एक लोटा जल साफ भर के रखना है किचन में। इस जल को आपको सुबह उठना है, अपने मेन डोर पे छिड़कना है। यदि ये पूरा पानी आप गिरा सके मेन डोर पे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं गिरा सकती हैं कोई दिक्कत है तो आप पानी को छिड़का छिड़क दें। बाकी जो पानी बचा है, घर में कोई छोटा बड़ा पौधा लगाए हैं, कुछ नहीं है तो तुलसी का पौधा है, उसमें ये पानी डाल दीजिए। दूसरा ये काम करना है। अब तीसरा क्या करना है, तो तीसरा जो आप अपने घर में तुलसी के पास दीपक एक जलाती हैं, उस दीपक में आप दो काली मिर्चें डालकर जलाना शुरू करें। और जब आप ये दीपक प्रज्वलित करें तो तुलसी माता के सामने ये प्रार्थना करें कि आप दोनों के बीच प्यार हो जाए। देखिए, कहना तो नहीं चाहती हूँ लेकिन आपको बता दे रही हूँ, ऐसे ऐसे समस्याएं आती हैं, लोग बताते हैं, विशेषकर हमारी बहनें, कि अब तो नफ़रत इतनी बढ़ गई है कि सामने देखने का मन नहीं करता है और अब क्या कोई उपाय काम करेगा। बात तो सही है, क्योंकि जब नफ़रत भर जाती है तो सच में जीवन में इतनी कटुता भर जाती है कि कोई चीज़ काम नहीं करती है। लेकिन किसी भी तरह यदि आपने ये उपाय किया तो निश्चित रूप से आपको यह असर करेगा। अब पति पत्नी यदि दूर रहने लगे हैं तो ये जो लौंग और कपूर वाला उपाय है वो कम असर करेगा, लेकिन साथ में रहते हैं मनमुटाव है तब तो हंड्रेड परसेंट असर करेगा। लेकिन जैसे लड़ाई झगड़ा होकर के बच्चियां मायके चली गई हैं तो ये उपाय असर नहीं करेगा, तो कपूर लौंग वाला मत करिएगा, बाकी सारा उपाय आप लोग कर लीजिएगा। तो एक पानी छिड़कने वाला, दूसरा लौंग और कपूर वाला। अब तीसरा काम आपको तुलसी जी के सामने दीपक, ये पति दूर है, लड़ाई झगड़ा हो चुका, आप दोनों दूर हैं, तब भी तुलसी जी से प्रार्थना करके और तिल के तेल का, घी का जो भी दीपक आपके यहाँ जलता है जलाकर उसमें दो काली मिर्च डालकर माँ से प्रार्थना करें कि हमारी कटुता, हमारी कड़वाहट दूर हो जाए।
चौथा, वैसे तो मैंने तीन उपाय के बारे में कहा, लेकिन जो तुलसी वाला उपाय आप नहीं कर पाती हैं तो चौथा कर लीजिएगा। घर में सुंदरकांड होगा, रामायण में सुंदरकांड होता है और उस सुंदरकांड की भी एक छोटी पुस्तक मिलती है। तो किसी भी कारण से आपको प्रतिदिन सुंदरकांड के कम से कम दो पेज करना है। दो पेज यानी कि कम से कम अनुमान से बता रही हूँ आपको कि पाँच दोहे प्रतिदिन करना है। और राइट हैंड की तरफ आकर के जो दोहा आता है तब छोड़िएगा। मैंने बताया भी है कि सुंदरकांड कैसे पढ़ा जाता है, तो अगर कोई दिक्कत है तो आप वहाँ सर्च करके भी देख सकते हैं। तो जब आप ये थोड़ा ज़ोर ज़ोर से पढ़िएगा, इससे भी आपके जीवन की कटुता दूर होती है। और पति पत्नी किसी भी कारण से लड़ रहे हैं, कोई भी दिक्कत है तो उनके जीवन में सामान्यतया बहुत ज़्यादा प्यार मिठास भर जाएगी। और ये तो उम्मीद करती हूँ कि मात्र ग्यारह गुरुवार में आपके जीवन में चमत्कारी परिवर्तन होगा, विशेषकर तब जब आप दोनों साथ में हैं। बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े हो गए हैं तो कपूर और लौंग वाला उपाय तो असर नहीं करेगा, क्योंकि ये घर में रहने वाले लोगों पे असर करता है, बाहर रहने वाले लोगों पे। और हाँ, एक चीज़ और कहना चाहूँगी, ये कोई टोना टोटका नहीं है, बेफिक्र होकर इसके इस उपाय को करिएगा दोस्तों। और एक और आपसे चीज़ कहना चाहूँगी, आपको वीडियो अच्छी लगती है तो मैं जिस तरह प्रयास करती हूँ आपके लिए, आप एक लाइक कर सकते हैं, मेरे साथ जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अच्छा आप उनके साथ कर सकते हैं कि जैसे किसी को ये वीडियो शेयर करिए, ज्ञान बांटने से हमेशा ही ज्ञान बढ़ता है। तो ये काम आप दूसरों के साथ शेयर करिए, क्योंकि हम किसी का भला जिस माध्यम से कर सके। जैसे कि मैंने आपके कहा ना कि ये उपाय मैं अब तक उन लोगों को बताती थी जिनसे पर्सनल बात होती थी, लेकिन ये चीज़ें इतनी बढ़ गई हैं कि मुझे यूट्यूब पे भी ये उपाय लाना पड़ा है। तो आप लोग इससे लाभान्वित होइए, बस यही मेरी इच्छा है। आप सभी खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।